अगर आपको रुमांचिक सफर का स्वाख है और दोस्तों संकिसी सांदार ट्रिप पर जाना चाहते हैं लेकिन ना तो आपके पास लंबे चुट्टी है और ना ही अधिक बजट तो भी आप सफर का आनंग दे सकते हैं दिली में आपको कई घुमने लाइक जगह मिल जाएंगी राजस्थाने दिली में ही ऐसी जगह है जहां रात में घुमना मज़ेदार होता है वही कुछ ऐसी जगह भी है जहां लोग दिन में जाने से डरते हैं ये जगह दिली की सबसे डरावनी जगों में से सामिल है दिली की इन भुतहा जगों से जुड़ी कुछ कहानिया मसूर है कहते हैं कि यहां से चीखे की आवाजें आते हैं कहिं बच्चे रोने सुनाई देते हैं यहां दिन में जाने से दोग डरते हैं और साम होने के बाद जाने की अनुमती नहीं होती है तो दोस्तो चलिए जानते हैं दिली की इन भुदहा जगों के बारे में जहां आप अपने दोस्तों संग जा सकते हैं दिल्ली के सबसे डरावनी जगा है दिल्ली कंटोन्मेंट कहते हैं कि यहां सफेद साड़ी में एक महिला नजराती है जो अक्सर लोगों से लिफ्ट मांगती है लोगों का यह भी कहना है कि अगर महिला को लिफ्ट नहीं दी जाती तो वो उनकी गाड़ी के पीछे भागने लगती है महिला के स्पीड गाड़ी के स्पीड जितनी तेज हो जाती है लोगों के लिए ये काफी बायानक अनुभाव रहता है दिल्ली के भूता जगों में लौथियम सेमेंट्री का नाम भी सामिल है यहां कई लोगों ने भूत देखा है इस जगह पर आने वालों को अक्सर भूतिया हसी और रोने की आवाजे सुनाई देती है कब रिस्तान होने के कारण यह जगह लोगों की नजरों में आधिक तरावनी बन जाती है संजय वन दिले में हैं इस देत जंगल नुमा संजय वन भी दरावना है प्रकिती से गिरा है इस जंगल पर रात के वक कुछ दरावने घटना है होती है लोगों का कहना है कि सफेद कपड़े में पूरी औरत दिख जाती है अगर आप रात के वक्त यहां पहुंचो तो कभी आपको मैसूस होगा कि किसी ने अचानक आपको धक्का दे दिया गर्मे में कौरा और धुन्ध होना जैसी अजीब और गरीब हरकते होती है जो सुनने में फिल्मी लगता है लेकिन यहां की कते है कूनी दर्वाजा राजस्थान में कूनी दर्वाजा नाम की जगर जहां कई लोगों ने चीखे और रोने की आवाजे सुनाई देती है कहते हैं कि तीन राजकुमारों की यहां बेरहमी से हत्या करती गई और सुनतता सैनानियों को फासी दे दिया गया तो दोस्तों अगर आपको मेरी डरावनी स्टूरीज या ऐसे कुछ प्लेसिस पसंद आ रही है तो प्लीज कमेंट करें हम इसी से रेलेटेड आप वीडियो बनाएंगे और अगर आप दुवारा इसी तरह वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और इसी तरह कहानिया सुनते रहें थैंक यू